हाँ तो नमस्कर दोस्तो दरोगा बहाली की मुख परिक्षा 22 जुलाई को हाँ दोस्तो तो आज का हिंदुस्तान नीज पेपर आज यानि 25 माई के हिंदुस्तान नीज पेपर में एक नीज आई है जिसमें बताया गया है कि दरोगा वाहली की मुख परिक्षा 22 जुलाई को होगी यानि संभाव है बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग ने दरोगा भरती का मुख परिक्षा के लिए 22 जुलाई को संभावी तीथी रखी है आयोग ने परिक्षा केंदरों के चैन के लिए सभी जीला पतादीकारियों को दस दिन पहले ही पत्र भेजा है मुख परिक्षा के लिए 29,369 परिक्षार्थी सफल हुए है यानि टोटल जी परिक्षार्थी सफल हुए है उनके संख्या 29,369 है इस बर पटना में ही ज्यादा सेंटर बनाया जाएंगे आयोग ने द्रोगा के सत् सवाल नहीं देना है अभी आयोग मुख परिक्षा अजन करा रहा है तो आपको मुख परिक्षा पर ही फोकस करनी है तो इसी को ध्यान में रखकर परिक्षा में बिसे सतरक्ता बरती जाएगी परिक्षा में किसी सेंटर पर मुबाइल ले जाने की मना ही रहेगी वहीं परिक्षा बिसे सगे डक्टर एम रहमान ने बताया कि मुख परिक्षा के लिए सफल अवेर्थियों को तैयारी में जूट जाना चाहिए इसके बाद सरीरिक दक्षता होगी और सरीरिक दक्षता में जो सफल होंगे उनका मेडिकल कलरा जाएगा और उसके बाद जो हूँ उनको न्यूक्त किया जाएगा बिहार द्रोगा में तो जो चातर सफल हुए है वो बाश जुलाई मुख परिक्षा डेट को मानते हुए अपनी तैयारी में लग जाए और आप तैयारी करते हैं आप ज़रूर सफल होंगे और इसके बाद पीटी की भी तैयारी कर दें क्योंकि ये में आपका पीटी है पीटी निकलेंगे तभी आपकी निक्ति की जाएगी और पीटी में एक लिस्ट दो लिस्ट भी आयोग जारी कर सकता है जब तक उनको 17 सा 17 दरोगा नहीं मिलेगा तब तक वो एक दो लिस्ट जारी कर सकते हैं जैसा बिहार पुलिस में किया जाता है तो आप उस 22 जुलाई को डेट को संभावना रखते हुए आप अभी से तैयारी में जूट जाएं हाँ तो इसी तरह की और जनकारी प्राप्त करने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और इसको अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हैं तो आप इसको सब्सक्राइब जरूर कर दें और बगल की बेल की घंटी बजा दे तक कि जैसी कोई वीडियो बनाओ क्वाब के पस्पोंज दें